नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel ज्ञान कामना पर। तो दोस्तों, अपने जन आधार की ई केवाईसी अपने खुद की SSO ID से ऑनलाइन कैसे करें बिना किसी ई मित्र की मदद से, अपने घर बैठे अपने खुद के मोबाइल से या फिर कंप्यूटर से। अगर आपको भी अपने जन आधार की ई केवाईसी करनी है तो इस वीडियो के साथ वो आप बने रहें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, ई केवाईसी करने से पहले एक जानकारी मैं आपको देना चाहूंगा। जैसा कि आप सबको पता है कि थोड़े दिन पहले जन आधार की ई केवाईसी को लेकर एक अपडेट आया था और ये जो ई केवाईसी है हर एक राजस्थान के निवासी को करना अनिवार्य है, क्योंकि अगर आप अपने जन आधार की ई केवाईसी नहीं करोगे तो आप सरकारी योजनाओं का लाभ वो उठा नहीं सकते। अब ई केवाईसी का सीधा सीधा मतलब यही है कि आपके जन आधार कार्ड को है आपके आधार कार्ड के साथ वो लिंक किया जा रहा है। तो ऐसे में जन आधार की ई केवाईसी करने से पहले आप अपने जन आधार कार्ड को पूरी तरह से अपडेट करवा लीजिएगा। और इस ई केवाईसी के जो नए रूल हैं, नए नियम हैं, इसके बारे में आपको और अधिक जानकारी लेनी है तो इसके लिए आप हमारे दूसरे चैनल पे विजिट कर सकते हो जिसका नाम है राज स्कूल हेल्प या फिर राज गुरुजी। तो हमारी ये वाली वीडियो है, इस वीडियो के अंदर मैंने टोटल जानकारी है वो दे रखी है कि इसका क्या मतलब है, आपको पहले क्या करना चाहिए, बाद में क्या करने से क्या नहीं होगा, वगैरह वगैरह टोटल जानकारी दी है। तो ई केवाईसी करने से पहले ये वीडियो आप जरूर देखिएगा, इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, अन्यथा बाद में आपके सामने समस्या आ सकती है। चलिए, यदि आपने इसके बारे में जान लिया है तो फिर अपन ई केवाईसी करते हैं। तो इसके लिए आपको सबसे पहले अपने खुद की SSO ID में लॉगिन करना है। अब ये काम आप अपने मोबाइल से भी कर सकते हैं, अगर आपके घर में लैपटॉप, कंप्यूटर, पीसी है तो उसकी मदद से भी कर सकते हैं। करना क्या है, सीधा सीधा देखिए, आपको अपने ब्राउजर के अंदर या फिर अपने मोबाइल या अपने पीसी लैपटॉप के अंदर कोई भी एक ब्राउजर है वो ओपन कर लेना है और गूगल पर जाके आपको सर्च करना है SSO ID. तो आपके सामने देखिए SSO ID का ये लिंक आ जाएगा, इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तो देखिए इस तरह से लॉगिन पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको अपनी SSO ID, अपना पासवर्ड और ये कैप्चा डाल के फिर आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। जैसे आप लॉगिन पे क्लिक करोगे इस तरह से अपनी SSO ID में लॉगिन हो जाओगे। कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको दिखाई देगा जहां पर कई तरह की एप्लीकेशन आपको नजर आएंगी। यहाँ पर एक एप्लीकेशन आपको मिलेगी जिसका नाम है जन आधार। तो यहाँ पे आपको जन आधार वाली एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। तो ऐसे में आपकी जो SSO ID है वो जन आधार की वेबसाइट पे है वो रीडायरेक्ट हो जाएगी। इसके बाद इस तरह से इंटरफेस आपको दिखाई देगा और सबसे पहले यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा जिसका नाम है एनरोलमेंट। आपको इसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब इसके बाद यहाँ पे देखिए और कई ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। अब सबसे लास्ट में आपको एक नया ऑप्शन है वो देखने को मिलेगा जिसका नाम है सिटीजन फैमिली ई केवाईसी। ठीक है, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे देखिए आपकी रसीद संख्या जन आधार की दिखाई देगी। इसके बाद आपको खोजे वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, ओके पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तो आपके जन आधार कार्ड में जिनकी उम्र 18 प्लस हो चुकी है उन मेंबर की लिस्ट आपको यहाँ पे वो दिखाई देगी। तो यहाँ पे किसी एक मेंबर को आपको है वो सिलेक्ट कर लेना है और उसके बाद आपको ई केवाईसी आधार वाले ऑप्शन पे वो क्लिक करना है।
तो यहाँ पे देखिए आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगी और ये ओटीपी तभी आएगी जब आपके यहाँ पे आधार कार्ड में मोबाइल नंबर ऐड होगा। अगर आपके यहाँ पे बायोमेट्रिक मशीन है तो आप फिंगर से भी इसको वेरीफाई कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे मोबाइल ओटीपी से है उसको वेरीफाई कर रहा हूँ। तो यहाँ पे आपको टिक लगाना है, ओटीपी भेजे वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे ओटीपी आपको डालनी है, तो यहाँ पे मैं ओटीपी है वो डाल देता हूँ और ओटीपी मान्य करे वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो ऐसे में आपकी जो ओटीपी है वो वेरीफाई हो जाएगी और ओटीपी वेरीफाई होने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको यहाँ पे दिखाई देगा। कुछ यहाँ पे निर्देश दिए गए हैं, आप आराम से वो पढ़ लीजिएगा। मैं इसका सीधा सीधा मतलब है वो बता देता हूँ कि यहाँ पे देखिए आपके परिवार के अंदर या आपके जन आधार कार्ड के अंदर ऐसे सदस्य जिनकी उम्र पाँच साल से कम है तो उनकी ई केवाईसी करना अनिवार्य नहीं है, कंपलसरी नहीं है। इसके अलावा एक बार ई केवाईसी होने के बाद है आप जन आधार कार्ड में अपना डेटा है वो कभी भी है वो बदल नहीं सकते। इस बात को आपको है खास तौर पे ध्यान रखना है। तो ऐसे में आपके आधार कार्ड में आपका नाम है, आपका लिंग है, आपकी जन्म तिथि है, आपकी फोटो वगैरह वगैरह है, वो पहले आप अपडेट करवा लीजिएगा और बाद में आपको अपनी यही केवाईसी करनी है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे आगे देखिए आपको यहाँ पे दो तीन सेक्शन दिखाई देंगे, ठीक है। पहला सेक्शन यहाँ पे आपको नजर आ रखा होगा ई केवाईसी कंप्लीटेड। इसका मतलब ये है कि कितने कैंडिडेट की ई केवाईसी वो कंप्लीट हो गई, उनकी लिस्ट आपको यहाँ पे नजर आएगी। हालांकि फिलहाल देखिए खाली नजर आ रखा है क्योंकि हमने अभी तक किसी भी सदस्य की ई केवाईसी को कंप्लीट नहीं किया है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे देखिए दूसरा सेक्शन आपको यहाँ पे नजर आ रखा है ई केवाईसी पेंडिंग, यानी अभी तक आपने किन किन की ई केवाईसी कंप्लीट नहीं की है उन सभी सदस्यों की लिस्ट है आपको यहाँ पे वो नजर आएगी, ठीक है। इसके बाद आगे यहाँ पे तीसरा सेक्शन आपको नजर आ रखा है मेंबर बिलो फाइव ईयर, यानी आपके जन आधार कार्ड में कितने ऐसे मेंबर हैं जिनकी जो उम्र है वो पांच साल से कम है, तो उनकी लिस्ट आपको यहाँ पे दिखाई देगी। हालांकि मेरे केस में बिल्कुल खाली है वो दिखाई दे रही है क्योंकि यहाँ पे ऐसा कोई मेंबर है ही नहीं जिनकी उम्र है वो पांच साल से कम हो, ठीक है। चलिए ई केवाईसी करना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे ये जो पेंडिंग वाला सेक्शन है सभी मेंबर की लिस्ट आपको यहाँ पे दिखाई देगी। अब जिस जिस मेंबर की आपको ई केवाईसी करनी है तो यहाँ पे देखिए उसका नाम आपको दिखाई दे रहा है और उसके आधार कार्ड के लास्ट फोर डिजिट आपको नजर आ रहे हैं और जस्ट इसी के आगे आपको देखने को मिल जाता है एक सेक्शन ई केवाईसी और लिखा हुआ है गो टू ई केवाईसी, ठीक है। तो जिस मेंबर की भी आप ई केवाईसी करना चाहते हैं उसको आपको यहाँ से सिलेक्ट करना है, ओके वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है और उसके बाद फिर से ओके वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे देखिए सदस्य को आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। अब ध्यान रखना जिस भी मेंबर की आप ई केवाईसी करने जा रहे हो उसके आधार कार्ड के अंदर है मोबाइल नंबर वो अपडेट होना चाहिए। अगर आधार कार्ड में मोबाइल नंबर अपडेट नहीं होगा तो आप ये ई केवाईसी है ओटीपी के माध्यम से नहीं कर पाओगे। इस बात को आपको खास तौर पे ध्यान रखना है।
इसके बाद आपको ई केवाईसी आधार वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और फिर से एक ओटीपी आएगी, ओटीपी आपको यहाँ पे वो डाल देना है। ओटीपी डालने के बाद मान्य वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तो ऐसे में मेंबर की ओटीपी है वो कंप्लीट हो जाएगी और यहाँ पे उसकी ई केवाईसी वो भी कंप्लीट हो जाएगी। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे देखिए इस सेक्शन में उस मेंबर का नाम है, यहाँ से हटके है वो यहाँ पे आ चुका, आप देख सकते हैं ई केवाईसी कंप्लीट। तो इसी तरह से जैसे जैसे आप अपने मेंबर का यहाँ पे ई केवाईसी करते जाओगे वैसे वैसे यहाँ से नाम उठ के वो यहाँ पे वो आ जाएगा और ये जो बॉक्स है वो खाली हो जाएगा। ठीक है, अब मान लेते हैं कि हमने सभी मेंबर की ई केवाईसी वो कंप्लीट कर दी और ई केवाईसी कंप्लीट करने के बाद यहाँ पे देखिए लास्ट में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है कंप्लीट ई केवाईसी प्रोसेस। जब आप सभी सदस्यों का यहाँ पे कर दो ना कंप्लीट, तभी आपको करना है। अगर आप बीच में कर दोगे, फॉर एग्जांपल जैसे हमने एक सदस्य की कर दी फिर आगे नहीं कर रहे हैं तो आपके सामने है वो समस्या आ सकती है। तो ऐसे में सभी सदस्यों की आपकी यहाँ पे ई केवाईसी कंप्लीट करने के बाद इस वाले ऑप्शन को आपको यूज करना है। मैं यहाँ पे देखिए इसकी जो प्रोसेस है वो कंप्लीट नहीं कर रहा हूँ क्योंकि अन्य सदस्यों की भी प्रोसेस करनी है। ये तो केवल आपके लिए एक डेमो वीडियो था कि आप इस तरह से है अपने जन आधार की ई केवाईसी कर सकते हैं अपने मोबाइल से या फिर अपने घर बैठे बिना किसी ई मित्र की मदद से। अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ वो जरूर शेयर कीजिएगा। अगर ई केवाईसी को लेके आपके कोई सवाल हैं तो आप कमेंट कर सकते हैं, आपकी मदद करने में मुझे खुशी होगी। और इसी प्रकार से नई नई वीडियो की अगर आप जानकारी लेना चाहते हैं या अपडेट की जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारे चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद ये घंटे वाला टन टन है इसे जरूर दबाएगा और उसके बाद ये ऑल नोटिफिकेशन इसे जरूर ऑन करना, ताकि जब भी हम हमारे चैनल पे कोई लेटेस्ट वीडियो अपलोड करें तो उसका एक नोटिफिकेशन वो आप तक पहुंच जाए और आपको भी नई नई जानकारियों से वो रूबरू है वो होता रहे। और इसके अलावा इस ई केवाईसी को लेके या फिर ई केवाईसी अपडेट के बारे में आपको और अधिक जानना है तो हमारी ये वीडियो है आप जरूर देखिएगा, इससे आपको काफी फायदा होने वाला है। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।